क्या आप चाहते हैं कि आपका mobile आपके इशारों पे काम करे? जैसे आप घर में जाए ऑटोमेटिक आपका mobile Silent हो जाए, और जैसे ही घर से बाहर निकले ऑटोमेटिक आपका mobile बजना शुरू हो जाए। मतलब क्या, Silent मोड से General Mode में आ जाए। बिल्कुल आप कर सकते हैं। आपके Mobile में एक ऐसी सेटिंग छुपी हुई है जिसके बारे में आपको पता ही नहीं है। आप इस सेटिंग का इस्तेमाल कीजिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। देखिए, बहुत बार ऐसा होता है जैसे आप ऑफिस में काम करते हैं, तो ऑफिस में काम करते हैं तो बहुत सारे ऐसे काम होते हैं, उसी समय अगर आपका फ़ोन बजना लग जाए तो अच्छा नहीं लगता है ना। तो ऐसे सिचुएशंस में क्या होता है, कभी-कभी हमारे माइंड से उतर जाता है Mobile को Silent करना। उसी समय अगर फ़ोन बज जाता है तो अच्छा भी नहीं लगता है। आप चाहते हैं कि जैसे मैं ऑफिस में जाऊं ऑटोमेटिक मेरा mobile Silent हो जाए, और जैसे ऑफिस से निकलूं ऑटोमेटिक मेरा Mobile बजना शुरू हो जाए। बिल्कुल आप कर सकते हैं। आपके Mobile में एक ऐसी सेटिंग्स होती है जिसके बारे में आपको पता नहीं है। तो आज इस वीडियो में बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप इसका एक्टिवेट करके आप अपने Mobile को, स्मार्टफोन को और भी ज़्यादा स्मार्ट बना सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले भाई साहब, अगर आप मेरे चैनल पे आओ तो ना लाइक करते हो, ना कमेंट करते हो, ना शेयर करते हो। भैया ऐसे ऐसे टिप्स वाली वीडियो आपके लिए लेके आते रहता हूं, तो जल्दी से लाइक, कमेंट और शेयर सारे कर देना। और वीडियो के लास्ट में बताने वाला हूं कि इस जो ट्रिक का इस्तेमाल है ना, आप दूसरे काम में कर सकते हैं और आपकी जान बच सकती है। तो इस वीडियो में बताने वाला हूं कि किसका इसका जो इस्तेमाल है ना, आप कहां कहां कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू। इस ट्रिक का इस्तेमाल आप अपने गर्लफ्रेंड, वाइफ और जब सोने के टाइम में है उस समय कर सकते हैं। आपको कैसे करना है आप समझ लीजिए कैसे करना है। अगर आपको सोना है, आप सोच रहे हैं कि मुझे 10 बजे के बाद कोई कॉल नहीं चाहिए, आप इस ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। सुबह चाहिए कि 5 बजे मेरा Mobile ऑटोमेटिक हट जाए Silent से, इस ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। गर्लफ्रेंड वाले केस में क्या है, जैसे आप घर में जाए, आपके मम्मी पापा ना देख पाए, ऑटोमेटिक मेरा Mobile Silent हो जाए, क्योंकि गर्लफ्रेंड कभी भी कॉल कर सकती है। इस केस में कर सकते हैं। वाइफ के केस में कर सकते हैं। अगर आपका कुछ एक्स्ट्रा अफेयर है, अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो मत कीजिए, गलत बात है। लेकिन अगर आप कर रहे हैं ऐसा तो इस ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आप घर में जाए ऑटोमेटिक आपका Mobile Silent हो जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना और कमेंट प्यारा सा जरूर कर देना। सबसे पहले क्या करना है, अपने Mobile का जो DND वाला सेटिंग है ना, यहाँ पे आपको DND दिखाई दे रहा है, उसको एक्टिवेट कर देना। जैसे इस पे लॉन्ग प्रेस करेंगे ना तो इस वाले पेज पे आ जाएंगे, ठीक है। तो DND क्या होता है, do not disturb. इसका मतलब क्या होता है, जैसे आप इसको एक्टिवेट करेंगे ना तो आपके जितने भी कॉल है ना और जो नोटिफिकेशन है सारे Silent हो जाएंगे, ठीक है। इससे प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया हुआ है कि आप इसका पहले थंबनेल देख लीजिए कि DND का एक और सेटिंग मैंने बताया हुआ है कि जैसे आप कॉल करेंगे या कोई आपको कॉल करेगा, किसका रिंग बजना चाहिए किसका नहीं बजना चाहिए, ये भी सेटिंग कर सकते हैं। तो आप उस वीडियो को पहले देख लीजिए। इसके बाद आपको कहाँ आना है, नीचे आपको आना है do not disturb वाले ऑप्शन पे, ठीक है। अब इसके बाद सबसे नीचे आना है, शेड्यूल टर्न ऑन टाइम पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे ऐड रूल है ना, इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप जिस समय अगर मान लीजिए कि घर में जाते हैं उस समय आपका Mobile क्या हो जाए, Silent हो जाए, ठीक है। तो आप शाम के 7 बजे अगर घर में जाते हैं तो यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो टाइमिंग है 7 बजे का, ठीक है, तो यहाँ पे 7 बजे हो जाएगा और पीएम है तो पीएम कर दीजिएगा यहाँ पे ओके। स्टार्ट टाइम आपने सेट कर दिया। इससे क्या होगा, जिस समय आप स्टार्ट टाइम मतलब क्या, जिससे जो DND है ना उसी समय वो एक्टिवेट हो जाएगा। और कितने बजे ये बंद हो जाना चाहिए, तो इन टाइम मतलब कि आपका Mobile ऑटोमेटिक जनरल में आ जाए तो इन टाइम क्या करेंगे, सुबह के अगर मुझे, मुझे अगर पाँच बजे सेट करना है तो क्या करना है, पाँच बजे हम सेट कर देंगे, ए एम सेलेक्ट कर देते हैं। इसके बाद रिपीट एवरी डे है तो एवरी डे कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको सभी दिन चाहिए तो सभी दिन कर सकते हैं, नहीं तो अपने अनुसार सेट कर दीजिएगा। उसको ओके कर देते हैं, यहाँ पे ओके कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारा सेट हो गया। अब डेली शाम के सात बजे ऑटोमेटिक मेरा Mobile Silent पे हो जाएगा और सुबह पाँच होते ही मेरा Mobile ऑटोमेटिक Silent से हट जाएगा। इस तरीके से आप अपना टाइमिंग सेट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना।